हेलो दोस्तों, मैं हूं दिनेश के वोरा। Channel 5 Hindi पे आपका स्वागत है। राज ठाकरे, इनके ऊपर हमने काफ़ी एपिसोड्स किए हैं। ऑफ लेट मैंने देखा न्यूज़पेपर्स में और कुछ अपने सर्कल्स के अंदर कि लोगों ने कुछ ये सोचना शुरू कर दिया है कि जैसे राज ठाकरे को राइट ऑफ किया जा सकता है, लेकिन ये उनकी धारणा मैं कहूँगा गलत है। राज ठाकरे मेहनत कर रहे हैं और अपनी तैयारी कर रहे हैं आने वाले विधानसभा चुनावों की। इस सिलसिले में उनकी एक महत्वपूर्ण मीटिंग हुई दिल्ली के अंदर कल सोनिया गांधी के साथ। वो उनसे मिले। हालांकि बात क्या हुई इसके बारे में कोई डिटेल्स बताई नहीं गई हैं, लेकिन हाँ, अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ योजना बन रही है और इस बात की पॉसिबिलिटी है कि कांग्रेस और एनसीपी के गठबंधन के अंदर मनसे महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना भी अपना योगदान देगी। और इस बात को इस बात से भी पहचाना जा सकता है कि जब लोकसभा के चुनाव हुए थे वहां पे लाव रे तो वीडियो ये काफ़ी फेमस हुआ था राज ठाकरे साहब का, और उन्होंने काफ़ी सभाएं की थी जिसमें काफ़ी आपत्ति भी दर्ज की थी भाजपा और शिवसेना ने। लेकिन बहुत सारे लोग जो ये कहते हैं कि नहीं राज ठाकरे का राजनीतिक कैरियर खत्म हो गया, तो वो बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। ये उनकी धारणा गलत है, मैं उस बात से सहमत नहीं हूँ। अगर आप किसी को राइट ऑफ करना चाहते हैं तो मैं उस बात से भी सहमत नहीं हूँ। राजनीति में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, कभी ये ऊपर कभी वो ऊपर, कभी इसकी सत्ता कभी उसकी सत्ता, लेकिन ये कह देना कि राज ठाकरे की पार्टी में अब कोई दम नहीं बचा है, ये मैं इस बात को नहीं मानता हूँ। और मैं समझता हूँ कि अगर इनकी युति हो जाती है तो ये युति एक बहुत अच्छा रूप लेके आगे आएगी और राज ठाकरे की मनसे ज़रूर कुछ ना कुछ सीट्स, अच्छी नंबर ऑफ सीट्स इन विधानसभा चुनाव में जीतने में सफल होगी, ये मेरा मानना है। आ, बहुत बड़ा ऐसा समुदाय है महाराष्ट्र के अंदर, चाहे वो मराठी लोग हैं या बाकी भाषाओं के लोग हैं, वो राज ठाकरे का सम्मान करते हैं, सपोर्ट करते हैं। तो राज ठाकरे अपने आप में अडिग रहते हैं, अपने जो भी कहते हैं वो ज़्यादा हिलते नहीं हैं और अपने सिद्धांतों के पक्के हैं बिल्कुल। तो आ, मुझे पूरी की पूरी उम्मीद है कि इस पर्टिकुलर चुनाव के अंदर जो नवंबर दिसंबर में विधानसभा के चुनाव आएंगे महाराष्ट्र में, वहाँ पे दोबारा से वो अपनी उपस्थिति दर्ज करवाएंगे और दोबारा से वो सशक्त होके, स्ट्रांग होके आएंगे। तो ये आ, बहुत सारे लोगों के ने बात की, तो अभी सोनिया गांधी के साथ भी कोई ना कोई कंस्ट्रक्टिव उनकी बात हुई होगी और डेफिनेटली उसका आउटकम आप बहुत जल्दी देखेंगे जब कोई ना कोई युति बन के तैयार हो जाएगी चुनाव के करीब दो तीन महीने पहले, तो तब आप पाएंगे कि मनसे जो है महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना भी अच्छी खासी जो सीटें हैं उनके ऊपर लड़ेगी और कुछ सीटों पे डेफिनेटली विजय भी प्राप्त करेगी। तो ये था आज का छोटा सा एक एपिसोड Channel 5 Hindi के ऊपर।
राज ठाकरे साहब के बारे में और मनसे के बारे में। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।